हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप सभी का आपका अपना यूट्यूब चैनल majortarget पर। तो फ्रेंड आज हम लोग क्लास टेन मैट्रिक बोर्ड परीक्षा 2023 के लिए साइंस का मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू क्वेश्चंस को देखेंगे, जो आपके बोर्ड परीक्षा में आपको जो है ना ये 40% में से 35% जो है ना आपके बोर्ड परीक्षा में 100% लड़ेगा। तो दोस्तों ये जो है ना most important VVI objective questions का पहला पार्ट है। अगर आप चाहते हैं कि बोर्ड परीक्षा में काफ़ी अच्छे मार्क्स लाना तो इस वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से याद करते हुए जाना है। और दोस्तों ये 40% में से पहले से आप लोगों को कितना परसेंट का सही और सटीक आंसर याद था, वीडियो को देखने के बाद आप लोगों को लास्ट में कमेंट करके बता देना है। तो फ्रेंड फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन आएगा, बेल आइकन को प्रेस करके जो है ना ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं यहाँ पे आज के पहले नंबर प्रश्न से। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे आज का फर्स्ट प्रश्न क्या करा है कि किस प्रतिबिंब को पर्दे पर उतारा जा सकता है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है वास्तविक प्रतिबिंब को, और ऑप्शन बी है काल्पनिक प्रतिबिंब को, या फिर दोनों को, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों वास्तविक प्रतिबिंब को जो है ना पर्दे पर उतारा जा सकता है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों वास्तविक प्रतिबिंब उल्टा होता है और काल्पनिक प्रतिबिंब हमेशा सीधा होता है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे दूसरा प्रश्न। तो फ्रेंड यहाँ पे दो नंबर प्रश्न को देखिएगा, एक क्वेश्चन को जो है अच्छी तरह से याद करते हुए जाना है। देखिएगा दूसरा प्रश्न क्या करा है कि प्रतिबिंब की ऊंचाई तथा वस्तु की ऊंचाई के अनुपात को क्या कहते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया फोकस, और ऑप्शन बी है ध्रुव, और ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ है आवर्धन, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है वक्रता केंद्र। तो दोस्तों प्रतिबिंब की ऊंचाई तथा वस्तु की ऊंचाई के अनुपात को जो है ना आवर्धन कहा जाता है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों आवर्धन जो होता है ना एम बराबर जो होता है ना भी बटे यू होता है, ठीक है। और दोस्तों ये आवर्धन का जो है ना कोई भी ऐसा ही मात्रक नहीं होता, यानी कि आवर्धन एक मात्रक विहीन राशि है, यूनिटलेस होता है मैग्निफिकेशन। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तीन नंबर प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि प्रकाश के अपवर्तन के दूसरे नियम को क्या कहते हैं, काफी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है न्यूटन के नियम, या फिर स्नेल के नियम, या फिर परावर्तन के नियम, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ मेंडल के नियम। तो दोस्तों प्रकाश के अपवर्तन के दूसरे नियम को जो है ना स्नेल का नियम कहा जाता है, जिसे स्नेल लॉ के नाम से जाना जाता है। और दोस्तों ये स्नेल का नियम क्या होता है, म्यू बराबर जो होता है ना sine I upon sine R होता है, ठीक है। तो इसे आप लोग को याद रखना है। तो दोस्तों स्नेल का नियम क्या कहता है कि किसी खास दो माध्यम के लिए आपतन कोण तथा अपवर्तन कोण का अनुपात स्थिर रहता, नियत रहता है, यानी कि कांस्टेंट रहता है, जो कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे चार नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा चौथा प्रश्न क्या करा है कि मुंबई हाई क्यों प्रसिद्ध है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है कोयले के लिए, या फिर तेल शोधक कारखाना के लिए, या फिर खनिज तेल के लिए, या फिर परमाणु शक्ति के लिए। तो दोस्तों ये मुंबई हाई जो है ना तेल शोधक कारखाना के लिए प्रसिद्ध है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे पांच नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि सूक्ष्मदर्शी में किस लेंस का प्रयोग किया जाता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ अवतल लेंस का, या फिर उत्तल लेंस का, और ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ समतल लेंस का, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ उत्तल दर्पण का। तो दोस्तों जो सूक्ष्मदर्शी होते हैं ना उसमें उत्तल लेंस का उपयोग किया जाता है। और दोस्तों मानव नेत्र में भी जो है ना उत्तल लेंस का ही मतलब उत्तल लेंस रहता है, ठीक है, इसे आप लोग को याद रखना है। मानव नेत्र में कौन सा लेंस होता है, तो दोस्तों उत्तल लेंस होता है। जो सूक्ष्मदर्शी में लेंस होता है वही मानव नेत्र में भी लेंस होता है। इसे आप लोग ट्रिक के द्वारा याद रख सकते हैं। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे छठा प्रश्न, एक एक क्वेश्चन को जो ना अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे छठा प्रश्न क्या करा है कि प्रकाश किसी वस्तु से टकराकर लौटने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए में आपका जो प्रकाश का अपवर्तन, और ऑप्शन बी है प्रकाश का परावर्तन, और ऑप्शन सी है प्रकाश का सीधी रेखा में गमन करना या फिर प्रकाश का मुड़ना। तो दोस्तों प्रकाश किसी वस्तु से टकराकर वापस लौटने की प्रक्रिया को हम लोग जो है ना प्रकाश का अपवर्त परावर्तन कहते हैं, जो कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों प्रकाश के परावर्तन के दो नियम होते हैं, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे सात नंबर प्रश्न क्या करा है कि आवृत्ति का एसआई मात्रक क्या होता है, यानी कि जो फ्रीक्वेंसी होता है ना इसका एसआई यूनिट क्या होता है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हर्ट्ज, और ऑप्शन बी है धारा, और ऑप्शन सी में आपका दिया चुंबकीय क्षेत्र या फिर बल। तो दोस्तों आवृत्ति का जो एसआई मात्रक होता है ना हर्ट्ज होता है, जो कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों विद्युत धारा का एसआई मात्रक क्या होता है, एम्पियर होता है। बल का एसआई मात्रक जो है ना न्यूटन होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे आठ नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि सूर्य में ऊर्जा उत्पन्न कैसी होती है, काफी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ आयनन से, और ऑप्शन बी ऑक्सीजन से, या फिर नाभिकीय संलयन से, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है नाभिकीय विखंडन से। तो दोस्तों सूर्य में जो ऊर्जा उत्पन्न होती है ना कैसे होती है वही आप लोग को बताना है। तो दोस्तों नाभिकीय संलयन से होती है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों सूर्य से किस कौन से विटामिन की प्राप्ति होती है, तो दोस्तों विटामिन डी की प्राप्ति होती है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। तो यहाँ पे जो है ना सी वाला ऑप्शन हमारा बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे नौ नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि वायुमंडल में नाइट्रोजन की कितना प्रतिशत पाया जाता है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया अठहत्तर प्रतिशत, और ऑप्शन बी है सत्तर प्रतिशत, या फिर पचहत्तर प्रतिशत, या फिर नब्बे प्रतिशत। तो दोस्तों वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस जो है ना अठहत्तर प्रतिशत पाया जाता है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों वायुमंडल में सबसे अधिक कौन सा गैस पाया जाता है, यही नाइट्रोजन गैस पाया जाता है। और सेकेंड सेकेंड नंबर पर आता है आपका ऑक्सीजन गैस, जो लगभग जो है ना इक्कीस प्रतिशत पाया जाता है वायुमंडल में ऑक्सीजन गैस। और दोस्तों वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड गैस कितना प्रतिशत पाया जाता है, जीरो पॉइंट जीरो थ्री प्रतिशत पाया जाता है, इसे आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है।
तो दोस्तों देखिए यहाँ पे 10 नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि स्वच्छ जल का पीएच मान कितना होता है, काफी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ 7 और ऑप्शन बी है 7 से कम और ऑप्शन सी है 7 से अधिक और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ 0 है। तो दोस्तों स्वच्छ जल क्या होता है, उदासीन होता है। और दोस्तों उदासीन जल का जो पीएच मान होता है ना 7 होता है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे 11 नंबर प्रश्न क्या कराए कि सबसे बड़ा जल संग्रह क्या होता है, ठीक है, जल संग्रह। ऑप्शन ए में आपका दिया महासागर या फिर नदी या फिर पोखर और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ कुआं। तो दोस्तों सबसे ज्यादा जल जो है ना महासागरों में निहित होती है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे एक एक क्वेश्चन को जो है ना अच्छी तरह से याद करते हुए जाना है। तो देखिए यहाँ पे 12 नंबर प्रश्न क्या कराए कि निम्न में से किसका उपयोग फल पकाने में किया जाता है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका जो ऑक्सीजन या फिर इथिलीन या फिर साइटोकाइनिन या फिर जिब्रेलिन्स। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता है कि पौधे में जो ना 5 प्रकार के हार्मोन पाए जाते हैं, ऑक्सीजन, इथिलीन, साइटोकाइनिन और यहाँ पे जिब्रेलिन्स, और इनके साथ साथ जो होता है ना एब्सिसिक एसिड होता है। तो फल पकाने वाला जो हार्मोन होगा ना इथिलीन हो जाएगा, जो कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न आपके बोर्ड परीक्षा के लिए। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 13 नंबर प्रश्न को देखिएगा। क्वेश्चन क्या कराए कि अनुकुंचन गति किस पौधे में होता है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया मटर के पौधे में या फिर छुई मुई के पौधे में या फिर शैवाल के पौधे में या फिर गुलाब के पौधे में। तो दोस्तों ये अनुकुंचन जो गति होता है ना छुई मुई के पौधे में होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे 14 नंबर प्रश्न क्या करा है कि पानी से भरी हुई बाल्टी में रखा हुआ छर मुड़ा हुआ प्रतीत होता है किसके कारण से। मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपको प्रकाश का अपवर्तन के कारण से, प्रकाश का परावर्तन के कारण से या फिर प्रकाश का प्रकीर्णन के कारण से, और ऑप्शन डी है प्रकाश का विवर्तन के कारण से। तो दोस्तों पानी से भरी हुई बाल्टी में रखा हुआ छड़ जो है ना मुड़ा हुआ प्रतीत होता है, ये जो है ना किसके कारण से प्रतीत होता है। तो दोस्तों प्रकाश का अपवर्तन या फिर प्रकीर्णन। तो दोस्तों प्रकाश का अपवर्तन के कारण से प्रतीत होता है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे 15 नंबर प्रश्न है जो कि काफी महत्वपूर्ण है। प्रश्न एक रहा है कि कौन प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया कोयला और ऑप्शन बी है पेट्रोलियम या फिर प्राकृतिक गैस या फिर सौर ऊर्जा। तो दोस्तों यहाँ पे जो है ना प्राइमरी एनर्जी का उदाहरण नहीं है, कौन वही आप लोग को बता देना है। तो दोस्तों यहाँ पे देखिएगा जैसे कि कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया और प्राकृतिक गैस, ये तीनों जो है ना प्राथमिक ऊर्जा का उदाहरण नहीं है, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 16 नंबर प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है।
तो दोस्तों अभी तक आप वीडियो को लाइक नहीं किया ना तो प्लीज़ दोस्तों फटाफट से वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके जो है ना ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिए और वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक देखिए, क्योंकि ये वीडियो वीडियो जो है ना आपको 2023 के बोर्ड परीक्षा में 40 परसेंट में से जो है ना बहुत सारे प्रश्न हूबहू देखने को मिलेगा, इसीलिए जो है ना एक एक क्वेश्चन को अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। तो फ्रेंड प्रश्न देखिएगा क्या करा है कि पेड़ पौधों की उम्र का पता लगाया जाता है, यानी कि किसके द्वारा। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया इसकी ऊंचाई माप कर, या फिर वार्षिक वलयों को गिनकर, या फिर शाखाओं की संख्या गिनकर, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है नहीं निकाला जा सकता है। तो दोस्तों पेड़ पौधों की उम्र की जब पता लगाया जाता है ना वार्षिक वलयों को गिन करके लगाया जाता है, यानी कि यहाँ पे हमारा बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे सत्रह नंबर प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न ये करा है कि बल का ऐसा ही मात्रक क्या होता है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया केल्विन या फिर न्यूटन, और ऑप्शन सी में आपका दिया वोल्ट या फिर कूलाम्ब। तो दोस्तों बल का जो ऐसा ही मात्रक होता है ना न्यूटन होता है, ठीक है। और दोस्तों ये केल्विन किसका ऐसा मात्रक होता है, तो दोस्तों ताप का ऐसा मात्रक क्या होता है, केल्विन होता है। और दोस्तों ये वोल्ट जो है ना विभवांतर का ऐसा मात्रक होता है, और कूलम जो है ना किसका ऐसा मात्रक होता है, आवेश का ऐसा मात्रक होता है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे अठारह नंबर प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो फ्रेंड प्रश्न देखिएगा क्या करा है कि ओजोन का निर्माण होता है किसमें। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया ऑक्सीजन के दो अणुओं में, या फिर ऑक्सीजन के तीन अणुओं में, और ऑप्शन सी में आपका दिया हुआ ऑक्सीजन और पराबैंगनी के किरण से, या फिर ऑक्सीजन के परमाणुओं से। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आप लोग को बता देते हैं ये जो ओजोन होता है इनका जो अनुसूत्र होता है ना ओ थ्री होता है, जो कि ओजोन का निर्माण होता है ऑक्सीजन के तीन अणुओं से, जो कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो मैं प्रश्न क्या करा है कि डीजल का उपयोग होता है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया भारी वाहनों में, या फिर रेल इंजनों में, या फिर विद्युत उत्पादनों में, या फिर ए और बी दोनों। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे बता देते हैं डीजल का जो उपयोग होता है ना भारी वाहनों में और रेल इंजनों में होता है, यानी कि ये दोनों में होता है, जो कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल यहाँ पे हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे बीस नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या कराए कि जीवों में वंशानुगत गुणों का निर्धारण किससे होता है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपको जीन से, या फिर क्रोमोसोम से, और या फिर डीएनए से, या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जीवों में वंशानुगत गुणों का जो निर्धारण होता है ना जीन से होता है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे इक्कीस नंबर प्रश्न क्या करा है कि कौन सा लेंस बीच में पतला तथा किनारे पर मोटा होता है। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले बता देते हैं बीच में यहाँ पे बताया गया कि बीच में पतला तथा किनारे पर मोटा होता है, ये ये होता है आपका अवतल लेंस। अवतल लेंस क्या होता है कि बीच में पतला तथा किनारे पर मोटा होता है, इसे आप लोग को याद रखना है, यानी कि यहाँ पे हमारा बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे 22 नंबर प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड प्रश्न को एक एक क्वेश्चन को जो है अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा। तो फ्रेंड प्रश्न ये करा है कि यदि किसी विलयन का पीएच मान शून्य हो तो उसका विलयन कैसा होगा, काफी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ अम्लीय या फिर क्षारीय या फिर उदासीन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जिस भी विलयन के पीएच का मान जीरो से सात के बीच होता है ना तो वो विलयन अम्लीय होता है, यानी कि यहाँ पे हमारा ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों जिस भी विलयन के पीएच का मान सात होता है ना तो वो विलयन क्या होता है, उदासीन होता है। और दोस्तों जिस भी विलयन के पीएच का मान सात से चौदह के बीच होता है ना तो वो विलयन क्षारीय प्रकृति का होता है। तो यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे तेईस नंबर प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है कि ऊर्जा का एसआई मात्रक होता है, काफी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग को बताना है कि ऊर्जा का एसआई यूनिट क्या होता है। ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ कैलोरी या फिर जूल या फिर यूनिट, और ऑप्शन डी में आपका दिया वाट। तो दोस्तों ऊर्जा का जो एसआई मात्रक होता है ना जूल होता है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे 24 नंबर प्रश्न क्या कर रहा है कि घेंगा किस समुदाय का प्राणी है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया मोलस्का या फिर एनिलिडा या फिर एकाइनोडर्मेटा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये घेंगा जो होता है ना ये मोलस्का समुदाय का प्राणी है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 25 नंबर प्रश्न क्या करा है कि अंगूर में कौन सा अम्ल पाया जाता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपको दिया टार्टरिक अम्ल या फिर ऑक्सैलिक अम्ल या फिर सिट्रिक अम्ल या फिर फॉर्मिक अम्ल। तो दोस्तों अंगूर में जो है ना कौन सा अम्ल पाया जाता है, टार्टरिक अम्ल पाया जाता है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों इमली में जो है ना कौन सा अम्ल पाया जाता है, इमली में भी जो है ना टार्टरिक अम्ल ही पाया जाता है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे 26 नंबर प्रश्न जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है कि सबसे कठोर खनिज कौन सा है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया लोहा और ऑप्शन बी है मैंगनीज या फिर हीरा और ऑप्शन डी में आपका दिया सोना। तो दोस्तों दुनिया का जो सबसे कठोरतम पदार्थ होता है ना हीरा होता है। और दोस्तों हीरा का जो अपवर्तनांक होता है ना टू पॉइंट फोर टू होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे 27 नंबर प्रश्न क्या करा है कि इनमें से कौन ऑक्सीजन का वाहक है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हेपारिन या फिर ऑप्शन बी में आपका दिया हुआ है प्रोथ्रोम्बिन या फिर हीमोग्लोबिन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ऑक्सीजन का जो वाहक है ना हीमोग्लोबिन है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों रक्त का रंग जो लाल होता है ना यही हीमोग्लोबिन के कारण से होता है। अब आइए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे 28 नंबर प्रश्न क्या करा है कि संसार का सबसे कीमती संसाधन कौन है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया पशु या फिर वन या फिर खनिज और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ नदियां। तो दोस्तों संसार का जो सबसे कीमती संसाधन हो है ना खनिज है, जो कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे उनतीस नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि अंटार्कटिक के ऊपर ओजोन के स्तर में आई कमी को क्या कहा जाता है, काफी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया सी एफ सी या फिर एरोसोल या फिर ओजोन छिद्र या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों अंटार्कटिक के ऊपर ओजोन के स्तर में आई कमी को जो है ना क्या कहा जाता है, ओजोन छिद्र कहा जाता है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों ये सी एफ सी का जो विस्तार होता है ना क्लोरोफ्लोरोकार्बन होता है, इसे आप लोग को याद रखना है। चलिए देखते हैं यहाँ पे तीस नंबर प्रश्न क्या करा है कि लंबाई बढ़ने से चालक का चालक तार का जो प्रतिरोध होता है ना क्या असर पड़ता है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपको जब बढ़ता है या फिर घटता है या फिर अपरिवर्तित रहता है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों लंबाई बढ़ने पर जो है ना चालक तार का जो प्रतिरोध होता है ना इसमें क्या असर पड़ता है, बढ़ता है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों प्रतिरोध जो होता है ना इसका जो ऐसा मात्रक होता है ना ओम होता है, साथ में इसे भी आप लोग को याद रखना है। अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो दोस्तों उससे पहले अभी तक आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके जो है ना ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों इस वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक देखते हुए चलिएगा और दोस्तों एक भी क्वेश्चन को स्किप नहीं करना है। चलिए देखते हैं यहाँ पे इकतीस नंबर प्रश्न क्या कराए कि पीएच स्केल पर चौदह क्या प्रदर्शित करता है, काफी महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है अधिक अम्लीय को या फिर उदासीन को या फिर अधिक क्षारीयता को या फिर कम क्षारीयता को। तो दोस्तों पीएच स्केल पर चौदह जो है ना अधिक क्षारीयता को अंकित करता है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड प्रश्न को देखिएगा क्या कराए कि आभूषण बनाने वाला सोना है। तो दोस्तों आभूषण बनाने वाला सोना जो होता है ना ये बाईस कैरेट का होता है, ये शुद्ध सोना नहीं होता है, यानी कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों जो शुद्ध सोना होता है ना वो आपका चौबीस कैरेट का होता है, जिससे आभूषण नहीं बनाया जाता है। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड प्रश्न को देखिएगा क्या कराए कि देखिएगा प्रश्न मोस्ट इंपोर्टेंट है कि लाल गुलाब हरे प्रकाश में कैसा दिखता है। तो दोस्तों ये जो लाल गुलाब होते हैं ना हरे प्रकाश अगर इसमें डालिएगा तो कैसा दिखेगा, लाल दिखेगा या फिर हरा दिखेगा या फिर काला दिखेगा या फिर पीला दिखेगा। तो दोस्तों लाल प्रकाश यहाँ पे देखिएगा लाल गुलाब जो हरे प्रकाश में कैसा दिखता है, काला दिखता है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे चौंतीस नंबर प्रश्न क्या कराए कि डेनमार्क को कहा जाता है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया उद्योगों का देश या फिर खनिजों का देश या फिर पवन चक्कियों का देश, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ है जल विद्युत का देश। तो दोस्तों डेनमार्क को जो है ना पवन चक्कियों का देश कहा जाता है, यानी कि यहाँ पे सी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अब चलिए फ्रेंड देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न है। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पैंतीस नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है कि श्वेत क्रांति का संबंध किससे है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया कागज से, या फिर कपास से, या फिर चीनी से, और ऑप्शन डी में आपका दिया दूध से। तो दोस्तों श्वेत क्रांति का जो संबंध है ना किससे, वही आप लोग को बताना है। तो दोस्तों ये श्वेत क्रांति का संबंध जो है ना दूध से है, जो कि यहाँ पे बी वाला ऑप्शन, यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे छत्तीस नंबर प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि बिजली की स्त्री में किस धातु का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है लोहा का, या फिर तांबा का, या फिर टंगस्टन का, या फिर नाइक्रोम का। तो दोस्तों जितने भी हीटिंग एलिमेंट होता है ना उसमें नाइक्रोम धातु का प्रयोग किया जाता है, यानी कि यहाँ पे डी वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। और दोस्तों बिजली का स्त्री विद्युत धारा के उसमें प्रभाव पर कार्य करता है, इसे आप लोग याद रखिएगा। चलिए देखते हैं यहाँ पे सैंतीस नंबर प्रश्न क्या करा है कि किस श्वसन में अधिक ऊर्जा मुक्त होती है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपको ऑक्सी श्वसन में, या फिर अनॉक्सी श्वसन में, और ऑप्शन सी है किण्वन में, या फिर सभी में। तो दोस्तों सबसे ज्यादा जो है ना ऊर्जा किसमें मुक्त होती है, तो दोस्तों ऑक्सी श्वसन में मुक्त होती है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे अगला प्रश्न। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे अड़तीस नंबर प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। देखिएगा क्या करा है कि एक ग्राम सोना से लगभग कितना लंबा तार खींचा जा सकता है, मोस्ट इंपोर्टेंट है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया हुआ है एक किलोमीटर, या फिर दो किलोमीटर, या फिर तीन किलोमीटर, या फिर चार किलोमीटर। तो दोस्तों एक ग्राम सोना से जो है ना लगभग दो किलोमीटर लंबा तार खींचा जा सकता है, क्योंकि ये जो सोना होते हैं ना सबसे अधिक तन्य धातु होता है। चलिए देखते हैं यहाँ पे उनचालीस नंबर प्रश्न क्या कराए कि चुंबकीय क्षेत्र का मान कहाँ अधिक होता है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका दिया ध्रुवों पर, या फिर मध्य में, या फिर दोनों जगह, और ऑप्शन डी में आपका दिया हुआ इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों चुंबकीय क्षेत्र का मान जो है ना कहाँ अधिक होता है, तो दोस्तों ध्रुवों पर अधिक होता है, जो कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे आज का लास्ट और अंतिम प्रश्न जो कि काफी महत्वपूर्ण है। तो फ्रेंड प्रश्न को देखिएगा क्या करा है कि दूर बिंदु और निकट बिंदु के बीच की दूरी को क्या कहा कहते हैं। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका तो दृष्टि परास, या फिर दृष्टि दोष, या फिर दूरी, या फिर निकट दृष्टि दोष। तो दोस्तों दूर बिंदु और निकट बिंदु के बीच की दूरी को जो ना दृष्टि परास कहा जाता है, यानी कि यहाँ पे ए वाला ऑप्शन जो है ना बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड यहाँ पे हम लोग फाइनली जो है ना क्लास टेन के साइंस के मोस्ट इंपोर्टेंट objective questions का पहला सीरीज को देख चुके हैं। अगर आप चाहते हैं कि बोर्ड परीक्षा में काफ़ी अच्छे मार्क्स लाए तो इस वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक देखिए। उसके बाद यहाँ पे 40 क्वेश्चंस को अच्छी तरह से याद कर लीजिएगा, क्योंकि ये 40 परसेंट जो है ना आपके बोर्ड परीक्षा में हूबहू सौ प्रतिशत लड़ेगा। एक एक क्वेश्चन को कंसंट्रेट होकर याद कीजिएगा। और दोस्तों फटाफट से आप हमें कमेंट करके बताइएगा ये जो 40 क्वेश्चन बताए ना, ये 40 परसेंट में से पहले से आप लोग को कितना परसेंट का सही और सटीक आंसर याद था। इसका जवाब जो है ना आप लोग फटाफट से इसी वीडियो में कमेंट करके हमें जरूर बताइएगा।
अब आइए दोस्तों देखते हैं यहाँ पे आज का एस डब्ल्यू क्वेश्चन जो है स्पेशली आपके लिए तैयार किया गया है। तो फ्रेंड प्रश्न ये है कि जिस वस्तु से प्रकाश निकलता है उसे कहा जाता है। तो दोस्तों ऑप्शन ए में आपका जो प्रकाश स्रोत या फिर किरण पुंज या फिर दीप्तमान वस्तु या फिर इनमें से सभी। जो भी विद्यार्थी जो है ना हमारे क्लास को रेगुलर करते हैं तो इनका जवाब जो है ना जल्दी मतलब जल्दी से यहाँ पे दे पाएंगे। तो इसका राइट आंसर आपको क्या लगता है फटाफट से इसी वीडियो में जो है ना हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और इनके साथ साथ ना जो दोस्तों यहाँ पे जो है ना वीडियो को फटाफट से लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं ना तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन आएगा, बेल आइकन को प्रेस करके जो है ना ऑल पर जरूर सेलेक्ट कर लीजिएगा। और दोस्तों इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जितना भी आपका व्हाट्सएप ग्रुप है ना सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में इस, इस वीडियो को चारों तरफ फैला दीजिए। तो दोस्तों वीडियो को संपूर्ण शुरू से लेकर आखिरी तक देखने के लिए thank you. फिर मिलते हैं जल्दी अगले वीडियो पे।